देश में राम मंदिर के भव्य उद्घाटन के बाद आज बुधवार 14 फरवरी को पीएम नरेंद्र मोदी संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन करेंगे। दुबई अबू धाबी शेख जायद हाईवे पर अल रहबा के पास बने इस मंदिर का नाम बोचासनवासी श्री अक्षर पुरुषोत्तम स्वामी नारायण संस्था हिंदू मंदिर है। करीब 27 एकड़ क्षेत्र में बने इस मंदिर का काम साल 2019 से जारी है। इसके लिए जमीन uae सरकार ने दान दी थी। अबू धाबी में बने इस मंदिर को करीब 700 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है। इस मंदिर को baps संस्था के नेतृत्व में बनाया गया है। baps एक ऐसी संस्था है जिसने दुनिया भर में 1100 से ज्यादा हिंदू मंदिरों का निर्माण किया है। ये मंदिर काशी विश्वनाथ कॉरिडोर से भी काफी बड़ा है। मंदिर को भव्य बनाने के लिए राजस्थान में पत्थरों पर नक्काशी की गई है। मंदिर के मध्य खंड में स्वामी नारायण के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा होगी। मंदिर का निर्माण जयपुर के पिंक सैंडस्टोन से हुआ है। यह वही पत्थर है जिससे अयोध्या में मंदिर बनाया गया है। संगमरमर से बने मंदिर के हर स्तंभ पर हनुमान जी, राम जी, सीता जी, गणेश जी की प्रतिमा उकेरी गई है। मंदिर के बाहरी स्तंभों पर सीता स्वयंवर, राम वनगमन, कृष्ण लीलाएं आदि शामिल हैं। भारत और uae की संस्कृतियों का संगम दिखाने के लिए मंदिर में सात मीनारें बनाई गई हैं। इस मंदिर में तापमान मापने और भूकंपीय गतिविधि पर नजर रखने के लिए उच्च तकनीक वाले 300 से अधिक सेंसर लगाए गए हैं। मंदिर के निर्माण में किसी भी धातु का उपयोग नहीं किया गया है और नींव को भरने के लिए फ्लाई ऐश का उपयोग किया गया है। मंदिर के दोनों ओर गंगा और यमुना का पवित्र जल बह रहा है, जिसे बड़े-बड़े कंटेनर में भारत से लाया गया है।